नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक प्राइवेट बैंक के बारे में। देखिए, दो तरीके से बैंक होते हैं, एक आप सभी जानते हैं एक प्राइवेट बैंक है और साथ ही साथ दूसरा जो बैंक है वो है पीएसयू बैंक। तो प्राइवेट एंड पीएसयू दोनों अलग-अलग, अ, मतलब कैटेगरीज के होते हैं। मतलब प्राइवेट मतलब खुद कंपनीज का म-, कोई भी प्रमोटर चलाते हैं और पीएसयू मतलब उसका प्रमोटर कोई गवर्नमेंट होता है, मतलब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है। तो मैं आज डिस्कशन करूंगा एक प्राइवेट, अ, बैंक के बारे में जो इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट बैंक है। देखिए, इस कंपनी के ऊपर मैं पहले भी आपको फोकस रखने के लिए बोला था, जब एक लेवल में आपको बताया था, उस लेवल ब्रेकआउट करने के बाद एक अच्छा खासा रैली देखने को मिला। फिर भी अभी भी बता रहा हूँ, फिर से एक नया बड़ा रैली देखने को मिलेगा, रैली देखने के चांसेस रहेगा। क्यों रहेगा मैं उसी के बारे में डिस्कशन करूंगा, टेक्निकली चार्ट पैटर्न भी दिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आज का जो बैंक है, आज का जो बैंक का डिस्कशन है वो है इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट बैंक, जिसका नाम है आईसीआईसीआई बैंक। तो आईसीआईसीआई बैंक आप सभी जानते हैं इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट बैंक है। तो इस बैंक का क्या खासियत है, जो खासियत है उसके बारे में डिस्कशन करूंगा, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis, uh, stock market information, update, news के बारे में, अ, पता करना है तो इस चैनल के ऊपर बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो आप सबसे पहले मैं जो चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, इस बैंक का खासियत किस तरीके से हो रहा है और किस तरीके से चल रहा है। तो देखिए, बैंक आईसीआईसीआई जो बैंक है इसके बारे में थोड़ा सा बात करूं तो मैं थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन दे दूं कंपनीज के बारे में। तो आपको जो चीज़ देखने को मिलेगा, देखिए ICICI bank limited is an Indian private bank. तो प्राइवेट बैंक है, मैं पहले बता चुका हूँ। Its headquarters of Mumbai at Mumbai, तो मुंबई में इसका हेड हेडक्वार्टर्स है। और कंपनी का देखिए जो बिजनेस मॉडल्स है वो रिटेल कंज्यूमर के ऊपर बिजनेस करते हैं। रिटेल कंज्यूमर मतलब जो आप और हम जो, अ, बैंक्स में सेविंग अकाउंट करते हैं, एफडी करते हैं, साथ ही साथ बिजनेस जो करंट अकाउंट्स बनाते हैं, तो उसी के ऊपर कंपनी काम करते हैं। साथ ही साथ इसका बहुत सारे सब्सिडरीज कंपनी भी है, जैसे आप इन्वेस्टमेंट बैंकिंग भी है, लाइफ इंश्योरेंस कंपनी भी है, नॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, वेंचर कैपिटल्स भी है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी भी है। तो इसका मतलब कंपनी के बहुत सारे, अ, सब्सिडरीज कंपनीज भी है। इस कंपनी का खासियत क्या है आप देख सकते हैं। टोटल नेटवर्क के बारे में बात करूं तो 5275 ब्रांचेस है और 15,590, अ, के आसपास एटीएम्स भी है इसका। और टोटल कंपनी देखिए इंडिया हैज, अ, यहाँ पे देखिए, अ, प्रेजेंस 17 कंट्रीज, तो कंपनी सत्रह कंट्रीज में भी खुद का बिजनेस चला रहा है, खुद का बैंक चला रहा है। तो यही सबसे बड़ा खासियत है। उनमें से आप देखेंगे तो यूनाइटेड किंगडम एंड कनाडा, साथ ही साथ ब्रांचेस यूनाइटेड स्टेट में भी है, साथ ही साथ सिंगापुर में है, यहाँ पे देखिए बहरीन में है, हांगकांग में है, कतार में है, ओमान, दुबई, इंटरनेशनली बहुत सारे जगह में है, चाइना में भी है, साउथ अफ्रीका में भी है। तो कंपनी का खासियत यहाँ से ही पता चलता है। साथ ही साथ आप देखेंगे तो कंपनी यहाँ पे देखिए यूनाइटेड अरब अमीर शाही यहाँ पे भी है, साथ ही साथ बांग्लादेश में है, मलेशिया में है, तो इंडोनेशिया में भी है, तो बहुत सारे जगह पे कंपनी का बैंक भी है। तो यही सबसे बड़ा खासियत इस बैंक का। तो हम इसलिए आईसीआईसीआई बैंक के ऊपर भी बहुत पॉजिटिव हूँ। देखिए बैंकिंग इंडस्ट्रीज में लीडर कौन है, आप सभी जानते हैं, एचडीएफसी बैंक। तो उसको टक्कर देने के लिए अगर कोई भी बैंक सामने आए तो वो है आईसीआईसीआई बैंक, क्योंकि इस बैंक दम रखता है। तो फिर भी एचडीएफसी बैंक को कोई छोटा-मोटा बैंक मत समझ लेना कि ऐसे नहीं कि बैंक बहुत छोटा है, कल जाके आईसीआईसीआई बैंक उसको टक्कर ले लेंगे, तो ले भी सकता है। फिर भी एचडीएफसी बैंक भी बहुत स्ट्रांग है। और इसका देखिए जो प्रोडक्ट है, तो प्रोडक्ट कौन सा है, बैंकिंग के ऊपर काम करते हैं, कमोडिटीज़ के ऊपर, क्रेडिट कार्ड, इक्विटी ट्रेडिंग, साथ ही साथ इंश्योरेंस, इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट, यहाँ पे देखिए mortgage loan, mutual fund, private funds, equity fund, risk management, wealth management, asset management. तो कंपनी जितने सारे फाइनेंशियल सेगमेंट है वो सारे सेगमेंट के ऊपर काम करते हैं। आप सभी जानते हैं आईसीआईसीआई का सिर्फ बैंक नहीं है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, आईसीआईसीआई लंबार्ड, साथ ही साथ आईसीआईसीआई इंश्योरेंस, तो बहुत सारे कंपनीज इस कंपनी का है। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे सब्सिडरीज देखकर ही आपको पता चलेगा। देखिए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, साथ ही साथ ICICI Lombard, ICICI securities, ICICI direct, तो इतने सारे कंपनीज इसका सब्सिडरीज है। तो इस कंपनी का खासियत यही है कि आप इस कंपनी के ऊपर ध्यान से देखिएगा, बहुत बड़ा मार्केट कैप लेकर रखा है, कोई छोटा-मोटा मार्केट कैप नहीं है। कंपनी का टोटल मार्केट कैप है छः लाख पैंतीस हजार करोड़ से भी ज़्यादा। इसका मतलब एक large blue chip type company है। हाँ, आप कहेंगे सर कंपटीटर के हिसाब से तो एचडीएफसी बैंक का 9 लाख करोड़ के आसपास मार्केट कैप है। हाँ बिल्कुल सही है, आपके बात भी सही है। फिर भी मैं आपको जरूर कहूँगा अगर कोई बैंक टक्कर लेना चाहे एचडीएफसी बैंक से, वो आईसीआईसीआई बैंक ही ले सकते हैं, क्योंकि इस बैंक ने जो नया बिजनेस स्टार्ट किया, मैं आपको एक बार बता दूं, जो एचडीएफसी बैंक ने अभी तक नहीं किया। देखिए आईसीआईसीआई बैंक जो अभी जिस तरीके से काम कर रहे हैं वो वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर भी काम कर रहे हैं। मान के चलिए कोई थर्ड पार्टी होगा, थर्ड पार्टी के माध्यम से आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वो वो क्या कर रहे हैं, बहुत सारे बैंक को टाई अप कर रहे हैं, उस बैंक से वो अकाउंट ओपन कर देंगे, उसका ट्रांजैक्शन कर देंगे, सब कुछ कर देंगे और आईसीआईसीआई बैंक से वो कमीशन ले लेंगे। और आईसीआईसीआई बैंक को डायरेक्ट फायदा होगा क्योंकि उस बैंक से वो मतलब पैसा जनरेट करेगा। तो इस तरीके से प्रोजेक्ट के ऊपर आईसीआईसीआई बैंक पहले से ही उतर चुके हैं, जहाँ पे एचडीएफसी बैंक अभी भी स्टार्ट किया है, उतना ज़्यादा पॉजिटिवली नहीं स्टार्ट नहीं किया। तो कंपनीज के जो चीज़ मैं हमेशा देखता रहता हूँ वो है कंपनी का कासा रेशियो। तो आईसीआईसीआई बैंक का कासा रेशियो 48 है। मैं जरूर कहूँगा इससे कई गुना ज़्यादा एच डी एफ सी का कासा रेशियो है। हाँ, कोटक बैंक का भी इससे ज़्यादा है। तो देखिए ये डेटा चेंजिंग होता रहता है, क्योंकि ये डेटा क्या है, कासा रेशियो मतलब सीए का मतलब है करंट अकाउंट एंड एसए का मतलब है सेविंग अकाउंट। तो बैंक में कितना पैसा करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट से माध्यम से आ रहा है, वही बैंक के लिए लोन देने के लिए वही पैसा वो यूज़ करते हैं। तो कासा रेशियो जितना ज़्यादा रहेगा उतना ही बैंक के लिए खास होगा। तो कंपनी का C R percentage capital adequacy ratio जो है वो 19.16 है, बहुत शानदार है, क्योंकि बैंकिंग के रूल्स के हिसाब से 9% के ऊपर होना चाहिए। आरबीआई के रूल्स के हिसाब से यहाँ पे 19% है, बहुत ज़्यादा है। तो हाथ में कैश अवेलेबल बहुत ज़्यादा है। प्रॉफिट ग्रोथ 44% है, बहुत शानदार है। रिटर्न ऑफ इक्विटीज़ भी, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड भी बहुत शानदार है। हाँ, आप कहेंगे सर कंपनी के ऊपर तो बहुत बड़ा डेप्थ है, आप इस ये बात भी सही है, डेप्थ बहुत है, फिर भी डेप्थ क्यों नहीं होगा, क्योंकि बैंकिंग जो सेक्टर होते हैं वो पैसा लेकर ही काम करते हैं। तो इस चीज़ को दिखाने से पहले कंपनीज का एक बार मैं आपको ये चीज़ दिखा देता हूँ, रेशियोज। तो रेशियोज के बारे में बात करूँ तो देखिए कंपनी का एनपीए जो बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस कर रहा है, हाँ बहुत ज़्यादा था, तो धीरे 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 करके वो कम तरीके से लेके आया। पैग रेशियो एक के नीचे होना चाहिए, एक परसेंट के नीचे, ऑब्वियसली ठीक ठाक है। कॉस्ट ऑफ लाइबिलिटी भी बहुत कम किया है, ये सबसे बड़ी बात है। कितना कॉस्ट ऑफ लाइबिलिटी मतलब कंपनी को और कितना पैसा दूसरों को देना पड़ेगा, तो वो है कॉस्ट ऑफ लाइबिलिटीज। लाइबिलिटीज जितना कम रहेगा उतना ही खास है। N P N I am भी ठीक ठाक लेवल में है। तो कंपनी में क्यों ग्रोथ होगा फ्यूचर में वो मैं आपको अभी से दिखा रहा हूँ, क्योंकि मैं चार्ट पैटर्न अभी दिखाऊंगा, उससे पहले एक डेटा दिखा देता हूँ। मैं पिछले दिनों का डेटा आपके सामने यहाँ पे सामने लेके आया हूँ। आप देखेंगे तो कंपनी 52 वीक के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। कंपनी का अभी प्राइस रेंज 943 इसका हाई है और वो लेवल भी खूब जल्द से जल्द तोड़ देंगे, क्योंकि कंपनी 52 वीक हाई के आसपास नहीं, लाइफ टाइम हाई के आसपास है। तो कंपनी में क्यों पॉजिटिव हूँ मैं, क्योंकि कंपनी के ऊपर देखिए कितने बड़ा डिलीवरी उठाया जा रहा है, 70% से भी ज़्यादा डिलीवरी उठाया जा रहा है। इसका मतलब लोग बहुत बड़ा इंटरेस्ट है, बहुत तगड़ा डिलीवरी यहाँ पे उठाया जा रहा है। तो इसीलिए मैं बहुत पॉजिटिव हूँ, क्योंकि जब देखिए आप और मैं इतने बड़ा डेबिट मतलब ये, उम, डिलीवरी उठा नहीं सकता, क्योंकि जितने बड़ा डेबिट डिलीवरी उठाया जा रहा है उसका मतलब एफ आई एस और डी आई एस ये दोनों ही इन्वॉल्व हो रहा है इस कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए। क्योंकि देखिए आप सभी जानते हैं मार्केट लाइफ टाइम हाई के आसपास है, लाइफ टाइम भी ब्रेक कर रहा है। इसका मतलब बाकी जितने सारे बैंकिंग कंपनीज है, बाकी जितने सारे लार्ज के ब्लू चिप टाइप कंपनी है, वो भी हाई करने का कोशिश करेगा। तो यही कारण बेसिस में देखा जाए तो स्टॉक में भी तेजी देखने को मिला है। तो मैं एक बार चार्ट पैटर्न आपको बना के दिया था, जो लेवल आपको बना के दिया था वो लेवल था इस लेवल के, मतलब प्रीमियम ग्रुप पे यहाँ पे दिया गया था। इस लेवल को तोड़ने के, यहाँ पे जो लेवल है, हाँ, इस लेवल को तोड़ने के बाद आपको एक रैली देखने को मिलेगा। तो देखिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, जब कोई लेवल ब्रेकआउट होता है तो डायरेक्ट एंटर मत हो जाना, क्योंकि यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको सिखा रहा हूँ, आप ध्यान से देखना। जब कोई मतलब ब्रेकआउट होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हो, कुछ भी हो, एंटर मत हो जाना। थोड़ा सा वो अपट्रेंड जाने के बाद एक बार रिटेस्टमेंट जरूर करेगा। उसका जो लो था उस लो तक वो रिटेस्टमेंट करेगा। हाँ, कभी इसके आसपास भी आते हैं, थोड़ा सा ऊपर से भी भाग जाता है, तो एक बार रिटेस्टमेंट करेगा। और उस रिटेस्टमेंट से अगर रिटेस्ट करे उसके बाद फिर से बाय बैक करे तो सोचना एक बहुत बड़ा रैली देखने को मिलेगा। और यहाँ पे तो देखिए एक ही रेंज में एक ही ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब वॉल्यूम कर रहा है। तो जब वॉल्यूम स्ट्रांग हो रहा है तब हायर चांसेस होता है ब्रेकआउट करने का, और यहाँ से अगर ब्रेकआउट हुआ तो एक बहुत बड़ा रैली देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे बाइंग किया जा रहा है, जिस तरीके से यहाँ पे खरीदारी किया जा रहा है, तो मेरे हिसाब से बहुत बुलिश है, तो बहुत अपट्रेंड में जा सकते हैं। तो आप कहेंगे सर कितना दूर तक जाएगा, इसका कोई गारंटी मैं नहीं, कोई नहीं दे सकता। हाँ, बहुत सारे लोग बोल देंगे कि दो सौ जाए, दो हज़ार जाएगा, चार हज़ार जाएगा, बिल्कुल जाएगा, मगर कब जाएगा वो नहीं बता सकते। तो एक प्रेडिक्शन किया जाता है, उस प्रेडिक्शन के हिसाब से आपको चलना चाहिए। तो ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। आप एक बार रिसर्च करना और आप उस रिसर्च, रिसर्च के हिसाब से काम करना। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया एक स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.